देखिए 24 का चुनाव बिल्कुल एक तरफा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ईवीएम को सेट कर चुके हैं। जैसा उन्होंने कहा 400 पार, तो देश की जनता को समझ लेना चाहिए कि अब वोट वो किसी को भी देंगे, 400 पार तो उनका है, क्योंकि सिस्टम होता है और हैक होने के बाद में आप कितना भी पंजे का बटन दबा दो, कितना भी हाथी का दबा दो, कितना भी साइकिल का दबा दो, कितना भी लालटेन का जला दो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। चुनाव आयोग को चाहिए कि इस बार बैलेट पेपर से चुनाव हो और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अगर चेहरे पर वोट मिलता है तो बैलेट पेपर से भी मिलेगा ना भाई। इनकी हैकड़ी साहब निकल जाएगी, चालीस सीटों पर सिमट जाएंगे अगर बैलेट पेपर से चुनाव होता है तो। आप मुझे चंदा दो, मैं आपको धंधा दूंगा, अगर आपने मुझे चंदा नहीं दिया तो मैं आपको ईडी का फंदा दूंगा। ये बीजेपी की रणनीति है। आज की जो सरकार है वो मीडिया को अपने कब्जे में ले ली है, ईडी और सीबीआई को अपने कब्जे में ले ली है। देश की बर्बादी में जितना योगदान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का है उतना ही मीडिया वालों का ही है कि भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी तानाशाही पर उतर रहे हैं। तानाशाह ज्यादा दिन चलने वाला नहीं है। यही मोदी मैजिक नहीं, मोदी एक जुमला है जो देश की जनता को पैरासीटामोल और संटा फ्रेश की तरह चूस रहा है। देखिए, जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी जुल्म ढा रही है, अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार कर रही है, इससे साफ तौर पर पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी तानाशाही पर उतर रहे हैं। तानाशाह ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है। यही तानाशाही आपको पता होगा जर्मनी में भी होती थी हिटलर के समय पर। बाद में क्या हुआ, हिटलर की जर्मनी भी बर्बाद हो गई, हिटलर भी बर्बाद हो गया। तो आज का जो हिटलर है वो जरूर बर्बाद हो जाएगा और तानाशाहों की तानाशाही ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है। केजरीवाल जी के साथ में दिल्ली की जनता का आशीर्वाद है और प्यार है। केजरीवाल जी जेल के अंदर से भी दिल्ली वासियों के लिए सोच रहे हैं और सत्ता पे बैठने के बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी देशवासियों के लिए नहीं सोचते हैं। ये देश का दुर्भाग्य है।
कह रहे हैं इस्तीफा देना चाहिए केजरीवाल जी को।
इस्तीफा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी देना चाहिए। आप जानते होंगे कि जो इनका सरकारी गवाह बना है रेड्डी, वो मोदी जी को साठ करोड़ रुपए का चंदा दिया है। अब बताइए, जिसने चंदा दिया है, धंधा लिया है, अगर उसका पोल पट्टी खुलता है तो यहाँ का एलजी जेल में जाएगा कि नहीं जाएगा? एलजी के जेल जाते ही जैसा का पापा जेल में जाएगा कि नहीं जाएगा? जैसा के पापा को जेल जाते ही मोदी जी जेल में जाएंगे कि नहीं जाएंगे? अगर सही से जांच पड़ताल होती है तो पूरी भारतीय जनता को एक दिन जेल में जाना पड़ेगा।
भारतीय जनता पार्टी को।
बिल्कुल।
क्या लग रहा है चौबीस में चुनाव में कैसे देख रहे हैं? कह रहे हैं
देखिए, 24 का चुनाव बिल्कुल एक तरफा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ईवीएम को सेट कर चुके हैं। जैसा उन्होंने कहा 400 पार, तो देश की जनता को समझ लेना चाहिए कि अब वोट वो किसी को भी देंगे, 400 पार तो उनका है, क्योंकि सिस्टम होता है और हैक होने के बाद में आप कितना भी पंजे का बटन दबा दो, कितना भी हाथी का दबा दो, कितना भी साइकिल का दबा दो, कितना भी लालटेन का जला दो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। चुनाव आयोग को चाहिए कि इस बार बैलेट पेपर से चुनाव हो और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अगर चेहरे पर वोट मिलता है तो बैलेट पेपर से भी मिलेगा ना भाई। इनकी हैकड़ी साहब निकल जाएगी, चालीस सीटों पर सिमट जाएंगे अगर बैलेट पेपर से चुनाव होता है तो।
मात्र चालीस सीट।
मात्र चालीस सीट।
हम्म। तो कैसे देख रहे हैं वायनाड से राहुल गांधी चुनाव लड़ रहे हैं उनके खिलाफ जो है पूर्व सीएम के बेटे वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं।
देखिए, राहुल गांधी जी का वहाँ पे एक तरफा है, राहुल गांधी जी को हरा ही नहीं सकता है कोई। हम तो कहते हैं अमेठी से भी राहुल गांधी जी को करना चाहिए चुनाव, क्योंकि अमेठी में स्मृति ईरानी जी के अहंकार को तोड़ने वाला अगर कोई है तो राहुल गांधी जी हैं।
वीके सिंह ने भी कह दिया कि मैं संन्यास लेना चाहता हूँ राजनीति से गाजियाबाद के जो सांसद।
देखिए, मैं क्या कह रहा हूँ कि बीजेपी का जितना भी लोग है वो आजकल संन्यास ले रहा है, या तो पार्टी छोड़ के कांग्रेस में या फिर दूसरी पार्टी में जा रहा है। कांग्रेस बीजेपी पार्टी पूर्ण रूप से घबरा चुकी है कि चुनाव साहब एक तरफा जा रहा है इंडिया अलायंस के खेमे में, तो इसलिए वो लोग संन्यास लेंगे, पार्टी में आएंगे मारे डर के, क्योंकि राहुल गांधी जी ने जब से कह दिया है कि सरकार बदलेगी और ऐसी कार्रवाई होगी कि दोबारा ही कार्रवाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तब से पूरी बीजेपी और भारतीय जनता पार्टी में भगदड़ मच गई।
इसका इसका क्या मतलब है जो राहुल गांधी ने ये कहा है? कुछ तो उसका लॉजिकल मतलब तो होगा।
अब आप बताइए आज कैसे परेशान किया जा रहा है शक्तियों से।
क्या एक्शन लिया जाएगा मोदी शाह पर?
साहब सुनिए, शक्तियों से एक्शन किया जा रहा है।
हम्म।
बड़की बड़की मीडिया जो है क्या दिखाती है आज आप मालूम ही होगा। सीमा हैदर उनके लिए बहुत ज़रूरी है, बड़ी मीडिया के लिए।
हम्म।
और आज का जो मुद्दा है महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा, उस पर वो लोग बात नहीं करते। E ED CBI, ED CBI विपक्ष पर ही बैठता है। वर्तमान सरकार पर ईडी और सीबीआई का कोई संबंध नहीं जाता है, कोई नोटिस नहीं जाता है। कितना भी भ्रष्टाचारी हैं आप, बीजेपी में ज्वाइन कर लीजिएगा। आप मुझे चंदा दो, मैं आपको धंधा दूंगा। अगर आपने मुझे चंदा नहीं दिया तो मैं आपको ईडी का फंदा दूंगा। ये बीजेपी की रणनीति है और इसी रणनीति को खत्म करने के लिए राहुल गांधी जी निरंतर बोल रहे हैं।
हम्म।
कहा जा रहा है कि पन्नू जो है उसने केजरीवाल को चंदा दिया था सौ करोड़ का अभी हाल ही में खुलासा हुआ है।
बीजेपी को कौन कौन चंदा दे रहा है उसका खुलासा काहे नहीं कर रहे हो आप लोग? एसबीआई के पास में चार सौ छाछठ करोड़ रुपए का कोई डाटा नहीं है, उसका खुलासा आप लोग काहे नहीं कर रहे हो? गाय वो बीप वाले भी चंदा दे रहे हैं, गौ रक्षक कहते हैं अपने आप को भारतीय जनता पार्टी वाले, और वही गौ तस्कर वाले भी भारतीय जनता पार्टी को ढाई सौ करोड़ रुपए का चंदा दिए हैं। उस पर आप लोग सुनिए भाई, आप लोग उस पर बात क्यों नहीं करते हैं?
चंदा तो कांग्रेस को भी मिला है ना।
कांग्रेस को चंदा मिला है, आम आदमी पार्टी को चंदा मिला है, ममता बनर्जी को मिला है, आरजेडी पर मिला है, जेडीयू को मिला है, सबको मिला है, वो बात छोड़िए। बीजेपी पर जो चंदा मिला है आप लोग उस पर बात क्यों नहीं करते हैं? देश की मीडिया है वो भी विपक्ष को ही खत्म करने में लगी है, सोशल मीडिया है जो सच्चा मीडिया है वो भी उसी को खत्म करने में लगी है। आप लोग चाहते क्या हैं कि पूरी पार्टी को खत्म कर दिया जाए? देश की बर्बादी में जितना योगदान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का है उतना ही मीडिया वालों का ही है भाई।
हम्म। आसान नहीं है 2024 का चुनाव कहा जा रहा है कि कम बैक करना थोड़ा मुश्किल।
देखिए अभी 25 दिन है, 25 दिन अगर मीडिया निष्पक्ष हो जाए तो बिल्कुल आसान है चुनाव। चुनाव आयोग निष्पक्ष हो जाए तो बिल्कुल निष्पक्ष है चुनाव, क्योंकि चुनाव आयोग का जो अधिकारी अभी बना है उसको राष्ट्रपिता और राष्ट्रपति में फर्क ही नहीं पता है। वो कह रहा है राष्ट्रपति थे, मतलब महात्मा गांधी को राष्ट्रपति बना रहे थे वो। अब बताइए कि ऐसे अनपढ़, ऐसे जाहिल लोग जब चुनाव आयोग का अध्यक्ष बनेंगे तो कैसे चुनाव?
आप लोगों को मेन स्ट्रीम मीडिया क्यों नहीं सपोर्ट कांग्रेस पार्टी को या इंडिया अलायंस के लोगों को आ, क्यों नहीं कर रहे हैं?
देखिए, सैया बने कतवाल तो डर का है बात का।
हम्म।
जिसको चंदा ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी, जिसको अपनी गोदी में ज़्यादा खिलाने का काम करेगी, मीडिया उन्हीं को दिखाएगी।
कैमरे पे कैमरे।
हम्म।
आज की जो सरकार है वो मीडिया को अपने कब्जे में ले ली है, ईडी और सीबीआई को अपने कब्जे में ले ली है।
हम्म। हम्म।
तमाम यूट्यूबर जो भी हैं, सत्तर परसेंट यूट्यूबर भी उन्हीं के लिए काम करते हैं।
हम्म। कंगना मैदान में उतर चुकी है।
और कंगना रनावत की जहाँ तक रही बात, आपने कंगना रनावत पे बात की, आप एक चीज़ बताइए कि कंगना रनावत 2014 के बाद में भारत आज़ाद हुआ है।
हम्म। मंडी
कंगना रनावत कौन है? वो कहते हैं कि 2014 के बाद में आपके देह पे कपड़ा है।
सुप्रिया श्रीनेत पे कार्रवाई हुई मालूम है कि नहीं आपको?
देखिए, वो बहुत ही निंदन, सुप्रिया श्रीनेत जी को मैं जानता हूँ, वो ऐसी अभद्र टिप्पणी कर ही नहीं सकती है। घृणित मानसिकता वाले जब तक पत्रकार इस देश में जिंदा रहेंगे, आपकी घृणित मानसिकता है मैडम, आप जैसे लोगों के दिमाग में गोबर भर गया है,
कंगना आप हैं वो आप हैं अनुराग ओझा आप हैं। हम्म।
अनुराग ओझा
और जब तक आपके दिमाग में,
आप ही की बिरादरी है कंगना।
तभी आपने गोबर जैसी बात करी है कंगना रनौत का नाम लेकर।
आपके, आपके दिमाग में जब तक गोबर रहेगा ना, तब तक ऐसी ही विचारधारा चलती रहे।
आप अपने दिमाग को गोबर निकालिए महिला के सम्मान देख लीजिए रिकॉर्ड हुआ है रिकॉर्ड हुआ है।
मैं महिलाओं का सम्मान करता हूँ, सुनिए मैडम, दलाली मत करिए, दलाली मत करिए, मैं फिर बोलने लगूंगा, बोलने लगूंगा, फिर आपको मिर्ची लग जाएगी, फिर आपको दिक्कत हो जाएगी।
अनुराग हाँ। मिर्ची अभी आपको लग रही है
अनुराग ओझा क्वेश्चन का जवाब देने की
महिला का अपमान
पकड़े गए आप।
बजाय पत्रकारों से क्यों
कर रहे हैं आप।
मैंने कोई अपमान नहीं किया है।
उलझ जाते हैं?
मैं देखिए, झांसी की रानी अंग्रेजों से लड़ी थी, और झांसे की रानी जो हैं वो, सुनिए भाई, झांसे की रानी जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी का चढ़ चमकम कर रही हैं।
झांसी की रानी की किरदार निभा चुकी हैं वो। झांसा क्या झांसा? हम्म।
अभी टिकट उनको मिला है, वो क्या कह रही हैं कि हम लोग अपने चरित्र पर नहीं, मोदी जी के उस पर जीतेंगे। अब आप बताइए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर कब तक जीतते रहेंगे आप लोग?
नहीं तो क्या तो रहा है मोदी जी के नाम पे ही चुनाव जीता जा रहा है तो काम करने की ज़रूरत क्या है?
तो मोदी जी को भैया पाँच सौ तिरालीस सीटों पर मोदी जी को ही लड़ा दो। अरे मंडी से चुनाव खड़ा करने का, मेरठ से चुनाव,
कॉन्स्टिट्यूशन ये कॉन्स्टिट्यूशन में है बताइए आप
इंडिया
हाँ
आप प्रवक्ता हैं कॉन्स्टिट्यूशन में है ये।
नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन में तो नहीं है, संविधान में नहीं है, लेकिन आप बताइए कि लोग कैसे कहें कि मोदी जी पे ही, हमारे चरित्र पे कुछ नहीं।
हाँ हाँ।
हम मोदी मैजिक नहीं, मोदी एक जुमला है जो
मोदी मैजिक है फेस है फेस वैल्यू है।
चुनाव तो
देश की जनता को पैरासीटामोल और संटा फ्रेश की तरह चूस रहा है।
कांग्रेस विपक्ष को इकट्ठा क्यों नहीं कर पा रही है? क्योंकि नहीं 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 देखिए बंगाल में ममता अलग हो गई
विपक्ष इकट्ठा है, विपक्ष इकट्ठा, सुनिए भाई, विपक्ष इकट्ठा
तो आप जाएँगे
बिहार में
है, बस आप लोग तोड़फोड़ करें।
कि नहीं?
नीतीश जी अलग हो गए।
आप आप मंडी जाएँगे कि नहीं उसके खिलाफ चुनाव प्रचार के लिए?
बिल हम और आपने सुप्रिया श्रीनेत जी की बात मैं पहले पूरा कर दूं।
हम्म।
सुप्रिया श्रीनेत जी के ट्विटर और इंस्टाग्राम से पोस्ट किया गया, उनके मतलब जांच पड़ताल होनी चाहिए कि किसने ऐसे अभद्र पोस्ट की।
हाँ।
और वैसे भाई एक चीज़ बताओ कि फ़ोटो खिंचवाने की ऐसी क्या ज़रूरत ही थी जो फोटो वायरल हो रहा था।
हम्म।
और आपने कल देखा होगा नेहा सिंह राठौर को,
हम्म।
कैमरे पे कैमरे पे।
हाँ, एक पोर्न स्टार से उसकी तुलना की जा रही थी।
हम्म।
अब आप बताइए कि वो महिला का अपमान नहीं है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी छाती पीट पीट के कहते हैं।
हम्म।
अभी मैडम भी कह रही थी कि महिला का अपमान है।
हम्म।
अब क्या वो नेहा सिंह राठौर का अपमान नहीं था मैडम बताइए?
खीस मत निकालिए, दांत मत दिखाइए हमको।
अरे वो तो आप दिखा रहे हैं साफ़ है।
तो आप जाएँगे हिमाचल?
हिमाचल भी जाएँगे,
कंगना के खिलाफ सरकार है कांग्रेस की वहाँ हिमाचल में।
कर्नाटक में भी सरकार है भाई, मैं कहीं भी जा सकता हूँ।
तो जाएँगे कि नहीं वहाँ? सुरक्षा भी मिलेगी आपको एफआईआर नहीं होगा।
देखिए देश देश आज़ाद है। देखिए एफआईआर करने वाले लोग कौन हैं? सिस्टम में बैठे हुए लोग।
हम्म।
देखिए हमको डराने की कोशिश की जाती है, आज जैसे विपक्ष को डराने की कोशिश की जाती नहीं।
तो क्या आप डर गए हैं?
अनुराग ओझा अगर डर जाता तो महंगाई, बेरोजगारी और सब्जी का रेट बढ़ रहा है उस पर चर्चा न करता। अनुराग ओझा डरा नहीं है, अनुराग ओझा बोल रहा है।
अच्छा एक
चलिए कितना सीट लेके आना चौबीस में कितना अनुमान है कि सीट?
इंडिया अलायंस का तीन सौ अट्ठावन प्लस रहेगा साहब, आंकड़ा वही है।
बीजेपी बोल रही है पहले वर्क फ्रॉम होम होता था अब वर्क फ्रॉम जेल हो रहा है इस पर क्या बोलेंगे?
घर से काम, जब चंदा नहीं दोगे, आपका मीडिया आपका कितना पैसा देता है मोदी जी को?
तो वर्क फ्रॉम जेल होगा केजरीवाल जी का।
हमारा मीडिया ये बताइए आप क्वेश्चन का जवाब दीजिए।
आप बताइए, मैं पूछ तो रहा हूँ,
हम्म।
सामने देखिए अनुराग बसु सामने देखिए।
आप मोदी जी को कितना चंदा देते हैं?
हम चंदा नहीं देते।
तो आप भी अब वर्क फ्रॉम जेल से करेंगे क्या सरकार?
चंदा नहीं देते हैं, सुनिए, बिल्कुल करना चाहिए जेल से रहकर।
आप भी करेंगे जेल में काम?
बिल्कुल, अगर मुझे जेल में सरकार डाल देती है तो मैं भैया वहाँ पे दो चार मीडिया वालों से हाथ जोड़कर मेरा निवेदन रहेगा हाँ। कि आप लोग भी आइए करिए, हम वहाँ से भी आपको यही व्यंग्यात्मक सवाल किया करेंगे।
तली नहीं जा रही है।
जी
खिचड़ी तल के नहीं दी जा रही है उनको कच्ची खिचड़ी खिलाई जा रही है जेल में।
देखिए, आप लोग पत्रकार हैं तो सवाल पूछिए और मोदी सरकार से, तो मैं क्या कह रहा हूँ, सरकार सरकार से पूछिए ना कि सरकार ऐसा काहे कर रही है।
ये अरविंद केजरीवाल का बयान है भाई हम इस पर सवाल क्यों नहीं पूछे?
किसी को मशरूम खिलाया जा रहा है, किसी को मशरूम खिलाया जा रहा है और किसी को
आप बताइए ना हम सरकार से तो पूछे। हाँ हाँ।
अनुराग सामने देखिए सामने।
खिचड़ी भी नहीं दी जा रही है सही, तो ये तो गलत है ना भाई।
अगला नंबर किसका है?
अगला नंबर पूरे विपक्ष का है, पूरा विपक्ष का है। मैं भी जाऊंगा और आप जितने पत्रकार यहाँ पे खड़े होकर इंटरव्यू ले रहे हैं शायद सब जाएंगे।